रालू जी ने मेरे पूरे परिवार को फसाया जेतनानन बेटा सिभर से विधायक है और उसने भी NDA सरकार को विहार में बचाने का काम किया है यहाँ पर आपका रतीरे जबाईएगा उपर में कमल खिलेगा अब यहाँ जो है छोटी बहान लगतार संगर्स की है 94 स्वी से 94 इसमी में में लोकसभा का चुनाओ जीती थी 222 चुनाओ जो बहुत ही ऐसी आसिक चुनाओ था और जिस समय पूरा लालू जी का डंका बजता था उस समय में आपकी छोटी बाहन ने घर से निकल करके बैसाली में उतना वरा वाहुमत से आपके आसीरवास से जीत आसील की आपको मालूम होगा उसी समय से हमारी लोग प्रियता के कारण उस समय से जो घटना हुई उसमें हमें लालू जी ने मेरे पूरे परिवार को फसाया आनन्द मौन जी को जेल दिया और हम लोग के उपर पूरा इनका निसाना चल गया आप सब लोग को मालूम होगा जब लानन्द मौन जी निर्दोस जेल में थे तो यही सिभर की महान जनता ने उन्हें दो दो बार सांसद बनाने का काम किया इतना ज़्यादा प्यार होड़ से ने लोग यहां पर दिया है विपरित परिस्थिती में लोगों ने यहां सिभर हम आये हैं अनुकुल परिस्थिती में आज अनुकुल परिस्थिती में हम लोगों के बीच जा रहे हैं तीस सार से सिवार से हमारा नाता रहा है जब दो दो बार सांसत बनाए तीसरी बार लालू जी ने ये कह करके कि पार्लियमेंट जाने नहीं दूंगा आनन्मुहान जी को इस Τरह से गेरागत, साफ सवा वोट से, कॉंटिंग में हराया गया, क्योंकि आनन्द मोहान जी, अतद वियारी वाड़ पेई को, एक वोट दीये थे सरकार बचाने में, और दस वोट दिनाये थे, अगर एक वोट से सरकार बचती, तो आनंद मौहांजी के बोर्ट से सरकार बसती तो हमारे पीछे इस तरह से परा गया है लेकिन आपकी बहन आपकी जो है कोहार नहीं मानी लगातार हम संगर्स करते गए है आज एक आपके आशिरवार से जेतन आनंद बेटा सिवर से विधायक है और उसने भी NDA सरकार को विहार में बचाने का काम किया है आज हम यह कहना चाह रहे हैं यह इस तरह से रहा है लगातार लोगों का प्यार सुने रहा और विप्रित परिस्थिती में जब 16 सार से अनंद मौहांजी अंदर थे तो हम यहां पर संगर्स कर रहे थे पचंपारन की धर्ती से पध्यात्रा करके कभी किसान रेली कभी कुछ कर रहे थे तो यहां लोगों के बीच में राने का काम की हूँ आज मैं आई हूँ यहां लोगों का आशिडवाद लेने के लिए कि आज तो हमारे पास अरुकुल परिस्थती है आज तो हमारे पास मोदी जी जैसा चेरा है आज तो हमारे पास नितिस कुमार जी जैसे मुकमंद्री है मोदी जी जैसे पृधान मंद्री है जो देश को आगे बरा रहे हैं और विहार के मुकमंद्री ने काफी बिहार को आगे बराया है हम आज एंडिये के टिकत से आए है तो ये तो हमारे लिए सोभागी की बात है तो लोगों से भी मैं ये काऊंगी सब लोगों से मैं काती हूँ कि 2005 से पहले बिहार को जंगल राज बोला जाता था जंगल राज बोला जाता था उसमें हम लोगों ने काफी कुर्बानी दिया लेकि जब से निकिस कुमार जी बाइटे सबतब सुमाने है विहार में चोमुकी भिकास हुआ है चाहे रोड हो, चाहे पूल हो, चाहे पुल हो चाहे महिलाओं के जो है 50% पंचायती राज में आरक्षन मिला है उसी तरह से देश के पुद्धान मंतरी जी ने 33% विधान सबा और लोग सबा में महिलाओं को आरक्षन दिये है ये तना काम हुआ है महिलाओं को भी उज्वला योजना के तहर गैस सेलेंडर उपर से कैदर से मिल रहा है ठाके में 55 लाग का मिल रहा है हम सभी जगा वही का रहे है कि आज उस युग को मत याद करिये लाटें युग को जहां की कोई सुरचित नहीं था हत्या लूट अफहरं का बोल वाला था विहार में लोग कुस उबा निकलता था साम में घर वापस आएगा की नहीं इसकी कोई गैरंटी नहीं होती थी लेकिन जब से सिया मुआ मुकमंदरी जी पर समाले है देश का दियार का भी आगे बढ़ा है उसी तरह से यहां पर नरेंद मोदी जी के नेतरित में देश हमारा आगे बढ़ रहा है अजयोद्यामि भबे रहां मंदिर बन गया इतना ज़्यादा जो अब वर्षों से था बरा हुआ वो हमारे मोदी जी ने किया है आप हम सभी लोगों को कहते है आईए हमको साहद दी जी आज हमारा मत ज़्यादा सुनिये आज हमारे अतिती का सुनिये हम तो आपके घर के है हमेशा आपके बीच में रहते है लेकिन ये मैं काने के लिए आई हूँ आप लोग अगर हमें जिताएंगे तो जो रीगा चीनी मिल बंद परा है वो निश्य गूरूप से खुलेगा रेलवे लाइन सिभर में नहीं है सिभर सिता हमारी मोतिहारी होके रेल लाइन जाएगा ये सभी हमारा मुद्दा है और पुनोरा धाम में भाबर जान की मंदिर बनेगा उसी तरह सिक्यों कि केंडर में हमारी सरकार रहेगी विहार में सरकार है डबल इंजन का सरकार है और यहाँ पर भी बहुत सरा विकास होगा वागमाती पर फूर होगा धाता को जीरा बनाया जाएगा ये सभी मुद्दा है हम कवाम लोगों से कहेंगे कि सब लोग उपर उठकर के जहाँ पाद धरम मजब से उपर उठकर कुनिए यहाँ पर आपका रतीर जबाईएगा उपर में कमद किनेगा